Compound verbs, verbs जो कि एक कॉम्बिनेशन में आती हैं, जैसे कि ओमोई दासु, इनको कहते हैं कंपाउंड वर्ब्स, जिसके अंदर ओमोइमास और दाशिमास दोनों वर्ब्स मिलके बनी हैं और इनका मीनिंग भी मिलके ही निन्यानवे परसेंट मिलके ही वही मीनिंग बनता है जो कि हमने अलग अलग वर्ब्स में सीखा है। तो आइए आज इस वीडियो के अंदर हम कंपाउंड वर्ब्स के बारे में सीखेंगे। कंपाउंड वर्ब्स जो है वो एन थ्री एन टू के लेवल पर आती हैं, एन फोर एन फाइव में उतना नहीं आता। एन फोर में शायद एक दो एग्जाम्पल्स आपको मिल जाएं, जैसे कि मैंने अभी आपको एग्जाम्पल दिया ओमोई दाशिमास। ओमोइमास मतलब सोचना और दाशिमास का मतलब होता है बाहर निकालना, एग्जिट करवाना। यानी कि ओमोई दाशिमास का मतलब होता है मुझे अभी अभी याद आया, यानी कि ये अभी नया आइडिया आया है, या फिर ये चीज मैंने अभी अभी रिकॉल करी है, तो इसका मतलब होता है रिकॉल। तो आइए इन्हीं कंपाउंड वर्ब्स के लिए आज का ये वीडियो है। Welcome to Nihongomax, मेरा नाम है रवि। तो चलिए शुरू करते हैं।
चलिए तो सबसे पहले देखते हैं जो अभी मैंने आपको इसी वीडियो में स्टार्टिंग में एग्जांपल दिया था, ओमोई दाशिमास। ये दो वर्ब से बना हुआ है, एक वर्ब है ओमोइमास और एक वर्ब है दाशिमास। जैसे कि मैंने आपको भी बताया, ओमोइमास मतलब थिंक होता है और दाशिमास का मतलब होता है टू एग्जिट, यानी कि किसी चीज़ को बाहर निकालना। तो इन दोनों को मिला के वर्ब बनी हुई है ओमोई दाशिमास। तो इसका मतलब होता है रिकॉल करना, या फिर किसी चीज़ को अचानक सोच के निकालना, या फिर कोई चीज़ अचानक ध्यान आना, ओमोई दाशिमास। एक चीज़ और मैं बताना चाहता हूँ, ये एक ग्रामर पैटर्न भी है, आ, मास हटा के दाशिमास लगाना, तो उस वर्ब का अचानक हो जाना। तो इस तरह से रूल की तरह ना याद करके मीनिंग के तौर पे भी आप इसको याद कर सकते हैं, ये ईजी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक और कंपाउंड वर्ब, ये भी आपने एन फाइव या एन फोर लेवल में सीखी होगी, नोरी कायमास। ये ये नोरीमास और कायमास इन दो वर्ब से मिलके बना है। नोरीमास का मतलब होता है टू बोर्ड, यानी कि किसी ट्रेन में या फिर किसी बस में किसी टैक्सी में बोर्ड करना, उसमें चढ़ना। और कायरू का मतलब होता है टू टू चेंज या फिर टू रिप्लेस। तो नोरी कायमास, इन दोनों वर्ब्स को मिला के नोरी कायरू, यानी कि किसी चेंज, किसी ट्रेन को या किसी बस को चेंज करना। जैसे एक ट्रेन से उतर के दूसरी ट्रेन में चढ़ना, जैसे मेट्रो में हम स्टेशन बदलते हैं, स्टेशन से ट्रेन बदलते हैं, या फिर अगर ट्रेन से बस में भी चढ़ रहे हैं तो उसको भी नोरी कायमास ही कहेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वर्ब है हराई मोदोशिमास। ये बना है हराईमास और मोदोशिमास से। हराईमास का मतलब होता है टू पे, यानी कि पैसे पे करना, और मोदोशिमास का मतलब होता है रिटर्न। जो एन फाइव एन फोर में मोदोरीमास सिखाया जाता है उसका ट्रांजिटिव फॉर्म होता है मोदोशिमास। ये ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव क्या होता है, ये भी बहुत ईजी चीज़ है। मोदोरीमास का मतलब होता है रिटर्न होना और मोदोशिमास का मतलब होता है रिटर्न करना। तो यहाँ पर मोदोशिमास इसलिए है क्योंकि हराई मोदोशिमास का मतलब होता है रिफंड करना, यानी कि लिए हुए पैसों को वापस करना।
चलिए तो नेक्स्ट वर्ब है आते हमारू। आते हमारू थोड़ा सा एडवांस वर्ब है। ये आतेरू और हमारू दो वर्ब से मिलके बना है। आतेरू का मतलब होता है हिट करना। हिट का क्या मतलब है? यानी कि उस चीज़ के ऊपर ही जाके निशाना लगना जिस चीज़ को हम टारगेट कर रहे थे। ये बॉल, बैट वगैरह के लिए भी यूज़ होता है, या फिर किसी नंबर का हिट करना लॉटरी वगैरह के लिए, इसके लिए भी यूज़ होता है। और हमारू का मतलब होता है फिट होना। हमारू एक बहुत एडवांस वर्ब है, ये एन टू लेवल में आती है, तो अब कोई बात नहीं, इसको अभी सीख लेते हैं। हमारू का मतलब होता है फिट हो जाना, यानी कि उस चीज़ को एग्जैक्टली उस चीज़ पर पॉइंट आउट किया गया और वहाँ पर वो चीज़ फिट हो गई। तो इन दोनों को मिला के बना है वर्ड आते हमारू। आते हमारू का मतलब होता है टू बी एप्लीकेबल, जैसे कि क्वालिफिकेशन वगैरह के लिए या सर्टिफिकेशन लेवल के लिए आते हमारू कहा जाता है, या फिर किसी क्लॉज के लिए भी कहा जाता है आते हमारू। इसका मतलब है कि ये यहाँ पर एप्लीकेबल है। इसका भी एक एडवांस, इसका ऑपोजिट जो एक एडवांस होता है वो होता है आते हाजरेरू। हाजरेरू का मतलब होता है डेविएट हो जाना, तो उसका मतलब आते हाजरेरू का भी मतलब डेविएट हो जाना होता है। तो इस तरह से आ, मैं फिर से बताना चाहता हूँ कि कंपाउंड वर्ब जो होती हैं वो एक वर्ब और दूसरी वर्ब का मिक्स मीनिंग होता है। ये रीड करना काफ़ी ईजी होता है। स्टूडेंट्स इसको ये सोचते हैं कि ये नया ही कोई बड़ा वर्ड है, ये अलग से ही कोई मीनिंग होगा। थोड़ा सा ध्यान लगाएंगे, थोड़ा सा आप समझेंगे तो आप इजीली इन इनको कवर कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारा नेक्स्ट कंपाउंड वर्ब है कांगाई कोमू। पहले इसको बताने से पहले मैं बताना चाहता हूँ कि कोमी मास जो है यहाँ पर क्राउड लिखा है, टू क्राउड। वैसे अगर कोमू का मतलब देखेंगे तो क्राउड होता है, लेकिन जब ये कंपाउंड वर्ब के तौर पे यूज होता है और भी बड़े सारे एग्जांपल्स होते हैं, जैसे हराई कोमी मास, तो भी कोमी मास। तो इसमें थोड़ा सा एक एडवांस एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी पड़ेगी कि कोमी मास तब लगता है जब वो वर्ब बहुत ही इंटेंसली हुई होती है। जैसे कांगाई कोमू, यहाँ पर जो एग्जाम्पल दिया हुआ है, कांगाई मास, कांगायरू का मतलब होता है सोचना और कोमी मास का मतलब होता है क्राउड या फिर इम्पैक्ट या फिर प्रेशराइज। तो कांगाई कोमी मास का मतलब हो गया अज्यूम करना, यानी कि अपनी तरफ से ही आपने कोई डिसीजन निकाल लिया, अपनी तरफ से ही कोई निष्कर्ष निकाल लिया है और आपने अपनी तरफ से ही सोच लिया है, चाहे वो सही है या नहीं है, इसको कांगाई कोमी मास कहते हैं। तो ये अगेन इन्हीं दो वर्ब्स का मिलता जुलता मीनिंग है, कांगाई कोमू। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब है ताबे किरू। ताबे मास तो हमने पहले ही सीखा हुआ है, बेसिक में ही सिखाया जाता है बिल्कुल, खाना टू ईट। और किरी मास का मतलब होता है कट। ताबे किरू, तो ताबे किरू जो है एक तरह से ग्रामर का पैटर्न भी है, मास हटा के किरी मास लगता है, तो इसका मतलब होता है उस चीज़ को पूरी तरह से कंप्लीट कर देना। तो यहाँ पर कट का क्या सीन, क्या मीनिंग आ रहा है? कट का ये मीनिंग है कि इस चीज़ को हमने अधूरा नहीं छोड़ा है, पूरी तरह से कंप्लीट करके साइड हटा दिया है, तो ये होता है।
ताबे किरू एग्जाम्पल है, और भी एग्जाम्पल होते हैं जैसे योमी किरू। योमी मास मतलब रीड करना और किरू मतलब पूरा रीड, मतलब कट कर देना, मतलब योमी किरू मतलब पूरा रीड करके खत्म कर दिया मैंने। इस तरह से नोमी किरू किसी चीज़ को पूरा पी जाना। ताबे किरू यहाँ पर जो एग्जाम्पल है इसका मतलब है कि एक डिश हमारे सामने है, काफ़ी बड़ी वॉल्यूम है, तो हम कह सकते हैं ताबे किरे नाई, मैं इसको पूरा नहीं खा सकता। जैसे बहुत मोटी बुक है और मैंने बोला आज ही आदमी इसको पढ़ो, तो आप बोलेंगे योमी किरेनाई, यानी कि मैं इसको पूरा नहीं पढ़ सकता। इसका अपोजिट भी होता है, जैसे काकेरू, ताबे काकेरू अधूरा खाना, नोमी काकेरू यानी अधूरा पीना, आधा पीना, यानी आधा पिया हुआ गिलास रखा हुआ है। योमी काकेरू, योमी काकेता होन यानी कि आधी पढ़ी हुई किताब। तो इस तरह से जैसे काकेरू का भी अलग से मतलब होता है, बीच में ही प्रोसेस में ही रहना उस चीज़ का। तो इस तरह से कंपाउंड वर्ब्स ईजी होती हैं, इनको आप कंबाइन करके एक मीनिंग निकालेंगे। अगर आपको एग्जैक्ट उसका मीनिंग नहीं भी पता और अचानक आपके सामने एग्जाम में आ गया, तो थोड़ा सा अपना दिमाग लगा के थोड़ा सा सेंटेंस को रीड करके बिना डरे आप इसका मीनिंग निकाल सकते हैं। All the best.
I hope आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। इस वीडियो को फॉलो करते रहिए। देखिए मैं फिर से एक बारी बताना चाहता हूं कि बात सारी ये नहीं होती कि हम बहुत सारी वोकेबलरी को, बहुत सारे वर्ड्स को एक ही बार में सीख लें। बात ये होती है कि हम पहले एक स्टैंडर्ड सीखें, पहले हम एक स्टाइल सीखें, पहले हम एक स्केल में फिट हो जाएं, उसके बाद जो भी वोकेबलरी, जो भी ग्रामर पैटर्न या फिर जो भी इवन dokkai कॉम्प्रिहेंशन पैटर्न है, उस स्केल से हम अगर उसको स्टडी करते हैं तो वो परफेक्टली परफेक्टली हम एक ही बार में याद कर सकते हैं। I hope आपको इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। Thank you so much.